देखिए फ्रेंड्स, आप लोग पूछ रहे थे कि सर हरियाणा में डीएलएड का 24 से 26 सेशन का जो एडमिशन स्टार्ट हुआ है, तो क्या अदर स्टेट के स्टूडेंट हरियाणा से डीएलएड कोर्स कर सकता है? आपके पास क्या प्रूफ है? जैसे गाइस मैं आपको कह रहा हूं, कई वीडियो में मैंने आपको बताया है कि हरियाणा से अदर स्टेट के स्टूडेंट भी डीएलएड कोर्स कर सकता है। तो आपको पता होना चाहिए फ्रेंड्स, अगर आप हरियाणा से डीएलएड कोर्स करते हो तो क्या ये आपके स्टेट में मान्य होगा या नहीं होगा? जैसे आप बिहार से हो और आप हरियाणा से डीएलएड कर लेते हो फ्रेंड्स, मान्यता प्राप्त कॉलेज से कैसे करना है वो मैं बताऊंगा इस वीडियो में। ओके, आप मान्यता प्राप्त कॉलेज से हरियाणा से डीएलएड कर लेते हो, तो क्या आप बिहार में अपने टीचर की जो वैकेंसी आती है बीपीएससी की, उसके लिए अप्लाई कर पाओगे? क्या वहां पर आपको टीचर बनने के लिए एलिजिबल किया जाएगा या नहीं किया जाएगा? आप अदर स्टेट में या केंद्रीय विद्यालय में टीचर बनने के लिए एलिजिबल हो पाओगे या नहीं हो पाओगे अगर हरियाणा से डीएलएड करते हो तो? इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, समझिएगा। देखिए फ्रेंड्स, दो तरीके के यहाँ पर रूल है। पहला रूल है एनसीटी। एनसीटी क्या कहता है? एनसीटी जो है ना, ये जो है नेशनल लेवल का ऑर्गेनाइजेशन है सेंट्रल गवर्नमेंट का। ये क्या कहता है फ्रेंड्स, अगर कोई स्टूडेंट मान लीजिए बिहार का है और वो अदर स्टेट के अदर स्टेट से डीएलएड कर लेता है, वो जो कॉलेज है वो मान्यता प्राप्त होना चाहिए एनसीटी से, तो उसका ये जो कोर्स है ना वो आप उसके स्टेट में तो वैलिड होगा ही और पूरे इंडिया में सभी स्टेट में वैलिड होगा। मतलब इंडिया के कोई भी किसी भी स्टेट का स्टूडेंट अदर स्टेट से डीएलएड कर सकता है, बस वो एनसीटी से मान्यता प्राप्त होना चाहिए। अब गाइज कुछ स्टेट जो है ना, कुछ स्टेट गवर्नमेंट ने यहाँ पर क्या चाल खेला, उसने पता है क्या करा, उसने करा कि अगर हम अदर स्टेट को यहाँ पर अलाउ कर देंगे तो ऐसे में हमारे स्टेट के बच्चे ही एडमिशन नहीं ले पाएंगे, तो फिर हमें वोट कैसे मिलेगा। तो कुछ स्टेट पहले पता है क्या करे थे, कुछ स्टेट ने केवल अपने ही स्टेट के स्टूडेंट को के लिए डीएलएड कोर्स रखा था, मतलब बाहर के अलाउ नहीं किया था। बट अब आपको पता है क्या, देखिए हरी ये यूपी में भी आपको पता है 2024 से अदर स्टेट को एलिजिबल कर दिया गया है, तो वो तो वोट के लिए करते थे गवर्नमेंट। लेकिन अब क्या है कि स्टेट गवर्नमेंट भी अगर आपको अलाउ कर दे तो फिर वो आपका कोर्स मान्य होगा पूरे इंडिया में, ठीक है। तो एनसीटी भी अलाउ करेगा और एनसीटी तो करता ही है, स्टेट गवर्नमेंट करना चाहे तो स्टेट गवर्नमेंट ने कर दिया है। ओके, यहाँ पर आपका बावन हज़ार रुपये दो साल का फीस फीस होता है और बावन हज़ार रुपये में ये कोर्स हो जाएगा। वैसे अगर आप नॉन अटेंडिंग डेली नहीं जा सकते, अदर स्टेट के हो, तो दस से पंद्रह हज़ार ज़्यादा लगेगा वहाँ पर, ठीक ना। व्हाट्सएप ग्रुप बन जाएगा। आप जैसे मान लीजिए अभी तक तो एडमिशन स्टार्ट नहीं हुआ है, पंद्रह अक्टूबर से स्टार्ट होगा, तो आपको पता है यहाँ पर 25 से मतलब नोटिफिकेशन आता रहेगा। एस और डीएड हरियाणा दो वेबसाइट है, कब आपको कॉलेज में जाकर फाइनल एडमिशन लेना है, तो ठीक है ना। तो आपको 25 अक्टूबर या 26 अक्टूबर को पता लग जाएगा कौन सा कॉलेज आपको मिला है, उस कॉलेज में डायरेक्ट एडमिशन के लिए जाना होगा। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स देख लीजिए क्या क्या चाहिए होंगे, सारा लिखा हुआ है। और चलिए मैं आपको फीस ये सब दिखा देता हूँ। यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर फीस जो है आपका, और फॉर्म भरने की जनरल की फ़ीस पाँच सौ रुपये है, बाकी रिजर्व कैटेगरी का ढाई सौ रुपये। देख लीजिए फीस फर्स्ट ईयर के।